देखिए, लोकसभा चुनाव का काउंटडाउन शुरू हो चुका है। आज शनिवार को नेताओं की ताबड़तोड़ रैलियां होनी है। गृहमंत्री अमित शाह आज तीन राज्यों में तीन रैलियां करने वाले हैं। सुबह कन्याकुमारी में रोड शो है उनका, दोपहर को राजस्थान के हरसोली में जनसभा है और शाम को नोएडा में रैली होनी है। वहीं भारतीय जनता पार्टी के अध्यक्ष जे पी नड्डा आज नागालैंड में रैली करेंगे। राहुल गांधी आज छत्तीसगढ़ के बस्तर और महाराष्ट्र के भंडारा में रैली करेंगे, जबकि प्रियंका गांधी वाड्रा उत्तराखंड के रामनगर और रुड़की में रैली करेंगी। यानी कि कह लीजिए रैलियों का आज सुपर सैटरडे। दो हज़ार चौबीस चुनाव को लेकर शनिवार को मैराथन रैलियां हैं। तमाम नेताओं की तरफ से सत्ता पक्ष से लेकर विपक्ष के नेता इसमें शामिल हैं, चाहे रोड शो है या फिर रैली, सभी में उनकी उपस्थिति होगी, संबोधित करेंगे, जनता के बीच रहेंगे। वहीं बात करते हैं चुनावी दंगल में उस दाव की जिसे सत्ता पक्ष और विपक्ष दोनों अपने अपने तरीके से इस्तेमाल कर रहे हैं। प्रधानमंत्री दावा कर रहे हैं कि वो भ्रष्टाचारियों को हटाने के मिशन में जुटे हैं और विपक्ष भ्रष्टाचारी बचाओ अभियान पर। वहीं दूसरी तरफ विपक्ष का कहना है कि वॉशिंग मशीन लेकर घूमने वाली बीजेपी से बड़ा भ्रष्टाचारी कौन है।
इस देश को भ्रष्टाचार से मुक्ति मिलनी चाहिए कि नहीं मिलनी चाहिए?
भ्रष्टाचार को लेकर प्रधानमंत्री मोदी लगातार विपक्ष पर हमला कर रहे हैं, जांच एजेंसियों की कार्रवाई को सही ठहरा रहे हैं और भ्रष्टाचार पर एक्शन के विरोध में हो रही सियासत को लेकर सवाल उठा रहे हैं।
मोदी पर उनका गुस्सा सातवें आसमान पर है और इसलिए कुछ भी बोलते जा रहे हैं। और जब मैं कहता हूं, जब मोदी कह रहा है भ्रष्टाचार हटाओ, तो वो कह रहे हैं भ्रष्टाचारी बचाओ। जब कांग्रेस की सरकार थी तो गरीब का, नौजवान का पैसा बिचौलिए खा जाते थे। भाजपा सरकार लोगों के हक का पैसा सीधे उनके बैंक खाते में ट्रांसफर कर रहा है।
दरअसल विपक्ष ने दिल्ली के सी एम की गिरफ्तारी को सियासी मुद्दा बना दिया है। लिहाजा लोगों को ये बताना बीजेपी की चुनावी मजबूरी है कि जो भी कार्रवाई हो रही है वो भ्रष्टाचार और भ्रष्टाचारी के खिलाफ है।
अरविंद केजरीवाल जी को झूठे आरोपों के साथ, फर्जी आरोपों के साथ, बिना किसी प्रमाण के ई डी ने गिरफ्तार किया है, केंद्र सरकार ने गिरफ्तार किया है।
बेहतर होगा आप लोग अपने में से किसी एक को चुनकर दिल्ली में सरकार स्थापित करें, क्योंकि बहुमत आपके पास है। इस तरह के अनर्गल आरोप लगाने से इससे दिल्ली का फायदा नहीं होने वाला है। दिल्ली आपके भ्रष्टाचार और आपकी चोरी से तंग आ चुकी है।
भ्रष्टाचार ऐसा मुद्दा है जिसकी जद में करीब करीब सारी विपक्षी पार्टियां आती हैं। जाहिर है बीजेपी के लगातार हमले से उनमें हड़कंप है।
चार जून के बाद भ्रष्टाचारियों के खिलाफ कार्रवाई और तेज होगी।
ये तो तानाशाही है और हम सब इस तानाशाही का जवाब देंगे।
भ्रष्टाचारी चाहे कितना ही बड़ा क्यों ना हो, एक्शन होगा, जरूर होगा।
यह देश सिर्फ चंद लोगों की जागीर नहीं है।
ई डी इन्वेस्टिगेशन नहीं करती है, एक्सटॉर्शन करती है। किसके लिए? बीजेपी के लिए।
गरीब का बेटा मोदी गरीब का सेवक है।
विपक्षी नेताओं को डराने, धमकाने, भाजपा में शामिल कराने के लिए तरह तरह के हथकंडे अपनाए जा रहे हैं।
लेफ्ट भी चुनावी चंदे को लेकर बीजेपी पर हमला कर रहा है।
These are very serious matters because how can loss-making companies buy electoral bonds worth thousands of crores and donate to the B J P?
देश में हमारे तीन सौ तीन सांसद है, हमें छह हज़ार करोड़ के बॉन्ड मिले हैं और दो सौ बयालीस सांसद जिन पार्टियों का है इसको चौदह हज़ार करोड़ के बॉन्ड निकले। क्या शोर शराबा कर रहे हो भाई? दावे से कहता हूं, जब हिसाब खुलेगा ये लोग आपके आपको फेस नहीं कर पाएंगे। क्या गोपनीयता की बात कर रहे हैं लोग? करोड़ों रुपयों का चंदा लिया कैश में, बारह लाख करोड़ के घपले घोटाले भ्रष्टाचार किए, जेल में जा रहे हैं और हमसे हिसाब मांग रहे हैं। हमने तो काला धन को समाप्त करने के लिए बॉन्ड लाए थे। जब कैश से चंदा लेते हैं तो सौ रुपया पार्टी में जमा कराते हैं और हजार रुपया अपने घर में रख लेते हैं। ये कांग्रेस पार्टी ने सालों तक ये व्यवस्था चलाई है। पार्टी के नाम से ग्यारह सौ रुपया लेते हैं, सौ रुपया पार्टी में जमा कराते हैं और हजार रुपया घर में रख लेते हैं।
चुनाव के वक्त शायद विपक्ष को भी इस बात का एहसास हो चला है कि भ्रष्टाचार वाला बीजेपी का हथियार उन्हें सियासी तौर पर लहूलुहान कर सकता है।
दिल्ली सहित पूरे देश में सबसे बड़ी अगर भ्रष्टाचारी कोई पार्टी है तो इलेक्टोरल बॉन्ड ने शो कर दिया है कि वो भारतीय जनता पार्टी है। भारतीय जनता पार्टी पहले रेड डलवाती है ई डी से, I T से, सी बी आई से और उसके बाद वहां से चंदा लेती है।
ये मोदी जी की ईमानदारी है। कोई भ्रष्टाचारी, कमीशन खोर, कट्टर बेईमान बचने नहीं वाला है। और ये जो भ्रष्टाचारी हैं वो कह रहे हैं हाय हाय मार डाला, ये क्या कर डाला, आगे क्या होगा।
भ्रष्टाचार की लड़ाई बड़ी है, मुद्दा बड़ा है, लेकिन ये देखने वाली बात होगी कि जनता इस मुद्दे को कितना अहम मानती है। Aaj Tak ब्यूरो।